ओम श्री गणेशाय नमः। आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली चतुर्थी तिथि को। चतुर्थी तिथि भगवान गणेश को समर्पित होती है, तो चतुर्थी तिथि कब रहेगी, व्रत कब रखा जाएगा और कब खोला जाएगा, आप जानेंगे चतुर्थी तिथि के दिन की जाने वाली भगवान गणेश जी की पूजा विधि के बारे में। चतुर्थी तिथि के दिन विघ्नहर्ता भगवान गणेश जी की पूजा की जाती है। पूजा करके उपवास भी रखा जाता है। तो पूजा करने के लिए सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर व्रत का संकल्प लिया जाता है। इस दिन शुभ मुहूर्त में, शुभ संयोग में सच्चे मन से भगवान गणेश जी की पूजा करने से भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और ये व्रत शाम के समय चंद्रमा के दर्शन करने के बाद ही पूर्ण माना जाता है। इस दिन उत्तर या पूर्व दिशा की ओर मुंह करके भगवान गणेश जी की पूजा की जाती है। पूजा करते समय भगवान गणेश को लड्डू, मोदक, फल, फूल और दूर्वा अर्पित की जाती है। धूप दीपक जलाकर आरती की जाती है। व्रत की कथा पढ़ी या सुनी जाती है और आज के दिन भगवान को तिल के लड्डुओं का भोग भी लगाया जाता है। साथ ही इस दिन केले और नारियल का भोग भी आप भगवान को लगाकर उसे प्रसाद रूप में सभी लोगों में बांट भी सकते हैं। जब तक रात को चंद्रमा के दर्शन आप ना कर लें, ये व्रत अधूरा माना जाता है। लेकिन कई बार आसमान में बादलों के कारण चंद्रमा के दर्शन नहीं हो पाते हैं, तो ऐसे में आपको ये भी पता होना चाहिए कि चतुर्थी तिथि के दिन रात को चंद्रोदय का समय क्या रहेगा। तो अगर आपको चंद्रमा ना भी दिखाई दे तो आप चंद्रोदय के समय के बाद में कभी भी चंद्रमा की पूजा कर सकते हैं और अपना व्रत भी खोल सकते हैं। ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली चतुर्थी को एकदंत चतुर्थी के नाम से जाना जाता है और इस दिन भगवान गणेश के एकदंत स्वरूप की पूजा की जाती है, यानी कि जिसमें भगवान गणेश का केवल एक ही दांत दिखाई दे उसी रूप की पूजा करनी चाहिए। आज की इस वीडियो के बाद आपको आने वाले समय में भगवान गणेश के एकदंत स्वरूप की कथा भी जानने को मिलेगी, साथ ही पूजा विधि के बारे में कि किस प्रकार मंत्रों के साथ आपको भगवान की पूजा करनी चाहिए, चंद्रमा की पूजा विधि क्या है, ये सारी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। पहले जान लेते हैं चतुर्थी तिथि के दिन पड़ने वाले शुभ संयोगों के बारे में। बहुत ही शुभ संयोग बन रहे हैं। माना जाता है कि शुभ संयोग में की गई पूजा पाठ से जो भी आपकी मनोकामना है वो जल्दी पूर्ण होती है। तो एकदंत sankashti Chaturthi के दिन यानी कि 19 मई गुरुवार के दिन सुबह के समय साध्य योग है और ये साध्य योग दोपहर दो बजकर अठारह मिनट तक रहेगा। इसके बाद से दूसरा शुभ योग प्रारंभ हो जाएगा और ये दोनों ही योग भगवान की पूजा करने के लिए अत्यंत शुभ माने गए हैं। इसमें आप चाहें तो सुबह के समय पूजा कर सकते हैं। हालांकि विघ्नहर्ता भगवान गणेश जी की पूजा चतुर्थी तिथि के दिन दोपहर के समय की जाती है। तो दोपहर के समय ही अभिजीत मुहूर्त भी रहने वाला है अभिजीत मुहूर्त के बारे में ऐसी मान्यता है कि इस समय आप किसी भी तरह का शुभ कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। अगर आपकी कोई विशेष मनोकामना है तो उसकी पूर्ति के लिए आप भगवान गणेश जी की इसी शुभ मुहूर्त में पूजा करके प्रार्थना भी कर सकते हैं। आपकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी। 19 मई गुरुवार को अभिजीत मुहूर्त रहेगा सुबह ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर उनचास मिनट तक। इस समय में की गई पूजा से विघ्नहर्ता भगवान गणेश अपना आशीर्वाद जरूर प्रदान करते हैं। साथ ही इस दिन राहु काल का समय भी रहने वाला है, जिस समय आपको कोई भी शुभ कार्य करने से बचना चाहिए। राहु काल का समय रहेगा दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट से लेकर शाम तीन बजकर पंद्रह मिनट तक। तो ऐसे में आपको राहु काल के समय ना तो कोई दान करना चाहिए, ना ही किसी प्रकार की पूजा पाठ करनी चाहिए और ना ही कोई शुभ कार्य प्रारंभ करना चाहिए। आप इससे पहले या तो कोई भी काम करना चाहें कर सकते हैं, या राहु काल का समय बीतने के बाद आप चाहें तो शुभ कार्य कर सकते हैं। बात करते हैं चतुर्थी तिथि की। चतुर्थी तिथि प्रारंभ होगी 18 मई बुधवार को रात ग्यारह बजकर अड़तीस मिनट से और समाप्त होगी 19 मई गुरुवार को रात आठ बजकर चौबीस मिनट पर। उसके बाद से पंचमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। 19 मई को चंद्रोदय का समय रहेगा रात दस बजकर अड़तालीस मिनट पर और कृष्ण पक्ष में चंद्रोदय देर से होता है, इसलिए जो लोग भी व्रत रखना चाहते हैं उन्हें रात को इस समय के बाद ही व्रत खोलना चाहिए। यदि आपने चंद्रमा की पूजा इस दिन नहीं की तो आपका व्रत अधूरा माना जाता है और इस प्रकार से हो सकता है कि जो आपकी मनोकामना है वो भी अधूरी रह जाए या आपके जीवन की समस्याएं जिनके निवारण के लिए आप आज के दिन व्रत रखना चाहते हो या पूजा करना चाहते हो वो समस्याएं भी आपके जीवन में बनी रहे। ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।